नमस्कार मैं पूजा ओल्ट निउस से सोशल मीडिया में एक बच्चे की तस्वीर जिसके बाई हाथ में जलने के घाव हैं काफी वाईरिल है तस्वीर के साथ ये दावा किया जा रहा है कि ये बच्चा तमिल नाडू के एक इसाई स्कूल का छात्र है जिसे कले में अयप्पा माला पहनने की वज़े से स्कूल के शौचाले को साफ करने के लिए कहा गया था जिस वज़े से उसका हाथ जल गया तो क्या ये सच है? नहीं, असल में पालग स्कूल के रसायन विज्ञान के प्रयोग शाला यानि की केमेस्ट्री लबॉरिटरी से तेजाब की बॉटल्स हटाने के दौरान जल के जखमी हुआ था The Times of India की एक 5 डिसेंबर की रिपोर्ट के मताबिक प्रारंबिक पूचताज में पता चला था कि लाब में दीमक लगने की वज़ा से स्कूल के हेड मास्टर ने 5 विध्यारतियों को लाब की सफाय के काम में लगाया था सफाय के दौरान एक तेजाब की बॉटल गिरने से 12 वर्ष ये महराजा जिसकी तस्वीरे सोशल मीडिया में प्रसारत है को गंभीर चोटे लगी थी और एक और बालक प्रमोद को हलकी चोटे आई थी ट्यूटी कुरन की मुख्य सिक्षा अधिकारी का कहना है कि जिले के हर स्कूल में एक सोखिलो भेजा गया है कि किसी भी बच्चे को तेजाब, ज्वैलनशील पदार्थ या कोई भी खतरनाक वस्तू को सम्हालने के लिए नहीं बोला जाएगा और उसे बाचीत के दोरान सिक्षा अधिकारी ने कहा कि स्कूल के हेड्मास्टर को घटना के बाद निलंबित किया गया था उन्होंने ये भी कहा कि मामले में कोई भी साम्रदाय कोण नहीं था हेड्मास्टर ने सफाई के काम में पांच विद्यारतियों को लगाया था और ये सब भी अलग-अलग समुदाई से हैं जलने की चोट लगने के बाद दोनों बच्चों को पहले ट्यूटे को रिन मेडिकल हॉस्पिटल ले जाया गया और बाद में एक प्राइविट अस्पताल में भर्ती किया गया तमिलनांडो के गुड शेपर्ड स्कूल में कोई इस घटना को सोशल मीडिया में एक साम्प्रदाईक रंग देने की कोशिश की कई अगर आपके पास कोई भी ऐसे भड़काऊ संदेश आए या आपको किसी भी खबर पर संदेख हो तो आप उसे आल्टन्यूस की आप पर भेच सकते हैं आल्टन्यूस का आप आप गूबल प्ले स्टोर से डाउन्डोड कर सकते हैं सच्चाई जानने के लिए आल्टन्यूस से जोड़े रहें धन्यवाद